आप पूरा बिहार घूम रहे हैं, लोगों से मिल रहे हैं, फिर भी बीजेपी के लोग कह रहे हैं कि बिहार में नीतीश कुमार जो है वो बोझ बन चुके हैं। इन सब शब्दों का प्रयोग कर रहे हैं।
आप बताइए ना तो चलिए ना आप कभी चल के देख लीजिए जहाँ जा रहे हैं।
है। इतना बड़का झूठा पार्टी बीजेपी को कहते हैं, उससे बड़का झूठा ही है। बड़का झूठा पार्टी से बड़का झूठा मुख्यमंत्री है बिहार का।
प्रणाम सर, नहर में पानी नहीं आ रहा है, नहर में पानी दस दस हजार नहीं आ रहा है, नहर में सर पानी, यहाँ पर विकास कुछ नहीं हो रहा है, नहर में पानी नहीं आ रहा, हम लोग किसान मर रहे हैं।
कि आओ ना मेरे पास, मार देंगे चप्पल जो है मुंह में।
हम्म हम्म
ऐसा प्रवक्ता सबको बोलेंगे, आओ यहाँ अभ्यर्थी लोग के पास, तुरंत मार देंगे मुंह मुंह में चप्पल।
हम्म हम्म। नीतीश बाबू को नहीं मारिएगा।
अधिकारियों के पास दलाली कर दिया, चाटुकारिता कर दिया कि सर देख लीजिए यहाँ पर ये लड़का लोग प्रदर्शन करेगा।
चाटुकारिता कहते हैं इसको। हम्म।
या ये होता है सरकार का वोट बैंक का स्ट्रेटजी। लेकिन सरकार को लगता है ये बहुत बड़े तीस मार खान है, इन्हीं को ये सब बात समझ में आता है, हम लोग तो अनपढ़ जाहिल हैं।
बिहार के मुख्यमंत्री समाधान यात्रा में भागलपुर आए थे, तीनपुलिया गांव विजिट किए, कई सारे लोगों का पर्ची लिए, कई सारे लोगों का पर्ची लेने से उनके अधिकारी मना कर रहे थे। तो अभी हमारे साथ जो है ना सीटेट बीटेट संघ के अध्यक्ष मानस जी हैं भागलपुर क्षेत्र से, और इनसे ही जानेंगे इनके ही जुबानी कि इनके साथ वहाँ पे क्या घटना घट गया था जो अभी हमारे माइक पर ये आ गए। तो सबसे पहले कि आप ये बताइएगा कि जब आप परिचय पर्ची लेकर के गए थे आप, तो कौन सा पर्ची दिए, क्या आपका मांग था और क्यों आपके आपको जो आईएएस अधिकारी थे आपको हटा रहे थे और पर्ची नहीं देने दे रहे थे?
हम्म।
ये video काफ़ी वायरल हो रहा है इसलिए पूछ रहे हैं हम।
सबसे पहले तो आपको और SILK TV को मैं बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहूँगा कि आप लोग हमेशा स्टूडेंट के विषय पर, शिक्षकों के विषय पर पूरी मजबूती के साथ हम लोगों का साथ देते हैं, क्योंकि भागलपुर में ऐसा बहुत कम ही चैनल है, क्योंकि लगभग चैनल और ऐसे लगभग लोग जो हैं अधिकारियों की दलाली में लगे हुए हैं।
हम्म। हम्म, हम्म।
दलाली में क्यों लगे ये भी मैं आगे बताऊंगा और पूरे साक्ष्य के साथ बताऊंगा। आपने जैसा कि सवाल पूछा कि मुख्यमंत्री जी के कार्यक्रम में हम लोग गए तो वहाँ पर क्या कुछ हुआ हमारे साथ। देखिए, मुख्यमंत्री जी का कार्यक्रम वहाँ पर लगभग दो ढाई बजे के आसपास तीन पुलिया में होना था, तो हम लोग पहले ही पहुँच गए थे एक घंटा बिफोर, और हम लोगों ने बहुत ही चालाकी के साथ कोई भी आवेदन अपने हाथ में नहीं रखा था।
हम्म।
सब आवेदन जहाँ जो लिखना था, जो हम लोग को मुख्यमंत्री को देना था, वो हम लोग बना के पॉकेट में रखे हुए थे, क्योंकि अक्सर
अच्छा, हाथ में क्यों नहीं रखे थे, पॉकेट में ही क्यों रखे थे आप लोग?
डर, डर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और उनके अधिकारियों का, जहाँ भी उनका समाधान यात्रा होता है,
किसका डर था? कहने का मतलब कि आज़ाद देश में आप आज़ादी मतलब महसूस नहीं कर रहे हैं।
आवेदन देने में तो बिल्कुल महसूस नहीं कर रहे हैं साहब। जहाँ भी, जहाँ भी उनका यात्रा हो रहा था तो सबसे पहले तो शुरुआती यात्रा के शुरुआती समय में वहाँ के एसपी और प्रशासनिक बल जो है हमारे जिलाध्यक्ष को फ़ोन कर उठा लेते थे, थाने में रखते थे, पूछताछ करते, यानी पूरा दिन उनका ख़राब कर देते थे, ताकि यात्रा में ये लोग पहुंचकर मांग नहीं कर पाए, नारा ना लगा पाए, इस तरीके से।
हम्म।
फिर धीरे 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 ये चीज़ न्यूज़ में वायरल हुआ तो अधिकारियों को समझ में आ गया कि हम इनको ज़्यादा टाइम तक रोक के नहीं रख सकते हैं। तो लोग फिर अलग अलग ज़िले में पहुंचने लगे देने के लिए। तो जब पर्चा लेकर खड़े रहते थे तो पहले ही उनके पास अधिकारी आते थे और उनका पर्चा ले लेते थे ये कहकर कि आप लोग हमको दे दीजिए, हम समाधान करा देंगे। वही डर था हम लोगों को, जो हम लोग भागलपुर में इस बार अपने साथियों के साथ आवेदन लेके हाथ में लेकर नहीं खड़े थे, पॉकेट में था। पॉकेट में था, किसी को कुछ मालूम नहीं है कि ये लड़का क्यों है यहाँ पर, क्या मांग के लिए आया है। वहाँ पर संजोग से भागलपुर के दो पत्रकार थे। मैं नाम लूँगा तो फिर बाकी लोग भी समझ जाएंगे कि ऐसे लोग, ऐसे पत्रकार पर भरोसा नहीं करना चाहिए। मैंने भरोसा करके, और वो देखेंगे इस video को तो समझ रहे हैं कि मैं किनके बारे में बोल रहा हूँ। ये आप लोगों को वार्निंग है कि सुधर जाइए। उनको मैंने कहा कि सर देखिए, मुझे नीतीश कुमार जी को आवेदन देना है सातवें चरण शिक्षक बहाली की मांग को लेकर। तो मैंने उन दोनों को कह दिया और चला आया कि ताकि अगर हम लोग जब दें तो वो न्यूज़ कवरेज करें। आया मैं खड़े खड़ा हुआ अपने जगह पर और सामने से आईएएस अधिकारी और उनके जूनियर सीनियर्स ऑफिसर्स आते हैं और सीधा हम लोगों को पूछते हैं, आप लोग सीटेड बीटेड वाले हैं ना, आप लोग का आवेदन कहाँ है, दीजिए। हमने किसी को बताया ही नहीं, कोई हमारे पास नेम प्लेट ही नहीं है, कोई ऐसा बैनर ही नहीं है जो पता चले। इट मीन्स उस दोनों पत्रकार ने जाके उन अधिकारियों के पास दलाली कर दिया, चाटुकारिता कर दिया कि सर देख लीजिए यहाँ पर ये लड़का लोग प्रदर्शन करेगा तो मुख्यमंत्री जी फिर आप ही लोग का क्लास लगाएंगे कि इतना जब समझाए थे तो फिर कैसे शिक्षक अभ्यर्थी लोग घुस गया यहाँ पर।
चाटुकारिता कहते हैं इसको। हम्म।
तो एक तो वो दलाली कर दिया, फिर भी हम लोग नहीं डरे। आईएएस अधिकारी हम्म,
अच्छा, ये अथी जो भी वहाँ पे दो पत्रकार थे उनका नाम मत बताइए आप, लेकिन किस चैनल से वो बता दीजिए आप, क्योंकि जो लोग चाटुकारिता करते हैं, दलाली करते हैं, तो उनका भी जो है ना पर्दाफाश होना चाहिए।
हाँ। एक हम्म, देखिए वहाँ पर दो चैनल था, एक का नाम तो मैं जानता हूँ, एक लाइव सिटीज़ था, एक और कोई चैनल था जिसका नाम मैं नहीं देख पाया, लेकिन मुझे लगता है वो शायद न्यूज़ एटीन में शायद वो काम करते हैं, शायद शायद शायद, क्योंकि उनका नया ही हुआ है इस तरीके से।
हम्म। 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 न्यूज़ एटीन में काम करते हैं शायद। हम्म। हम्म।
लेकिन मैं उनको फेस से जानता हूँ, वो भी मुझे फेस से जानते हैं, सामने आएंगे तो मैं उनको पहचान लूँगा। और मैंने उन्हीं दोनों को कहा था, तीसरे थर्ड पर्सन किसी को पता ही नहीं है।
हम्म।
तो यही एक बात है ना कि दोनों में से किसी एक ने जाके कहा होगा या दोनों ने जाके कहा होगा, यही हो सकता है।
हम्म। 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 हम्म।
तो आईएएस अधिकारी लोग सामने से आए, पूछे आप लोग सीटेड बीटेड वाले अभ्यर्थी हैं तो डरना क्या? बोले हाँ सर हैं।
हम्म।
तो बोले आपका आवेदन कहाँ है, दीजिए आवेदन। तो बोले सर हम आपको आवेदन क्यों दें? हमने कहा उनको तो मैं आपको आवेदन क्यों दूँ?
हम्म।
तो बोले दीजिए ना, आपका हम समाधान हो जाएगा, आप लोग को समाधान से मतलब है ना।
हम्म।
बोले सर शिक्षा विभाग के सचिवालय में प्रधान सचिव सर से जाके मिलते हैं हम लोग, डायरेक्टर से जाकर हम लोग मिलते हैं, वो कहते हैं ऊपर लेवल का चीज़ है और आप कहते हैं आप समाधान करा देंगे, तो लिख के दीजिए कागज़ में आप।
हम्म। हम्म।
आप करा दीजिएगा।
इससे तो साफ साफ यही होता है ना कि मुख्यमंत्री जी पहले से कह के छोड़े होंगे अपने अधिकारी को कि इन सब अभ्यर्थियों को यहाँ नहीं आने दीजिए, या फिर वैसा कोई मुद्दा है जो एकदम पूरा जटिला है, या फिर हम चुनाव के टाइम पे उसको यूज करेंगे, उसको सामने अभी मत लाइए।
हाँ हाँ बिल्कुल। बिल्कुल। हम्म। हम्म। आ, उसको आने ही नहीं देना है।
हम्म।
तो वो उसी एजेंडे के तहत ऑफिसर्स आए थे मेरे पास, वो सोचे डरा देंगे, धमका देंगे। तो जब वो देख लिए एक लड़का अड़ गया तो वो कहते हैं तुमको पता है हम कौन है, आईएएस हैं, दो मिनट में यहाँ से हटवा देंगे।
हम्म।
बोले सर यही तो आप कर ही सकते हैं, भ्रष्ट नेताओं और मंत्रियों के ऊपर तो आपका डंडा चलेगा नहीं, आप तो स्टूडेंट पे ही जोर आजमाइएगा।
हम्म। हम्म।
तो ठीक है, आपको जो मन होता है आप करिए। मैं वहाँ पर डटा रहा। तब फिर उनके जो पीछे ऑफिसर्स थे और जूनियर सीनियर्स, वो समझ गए कि यहाँ कंट्रोवर्सी हो जाएगा, मीडियाबाजी हो जाएगा। तो बोला ठीक है ठीक है, आप मुख्यमंत्री जी को ही दीजिएगा। फिर मैं वहाँ पर डटा रहा। फिर रस्सी खींचा गया एकदम जैसे कोई बहुत बड़ा तानाशाह आ रहा हो, रस्सी खींचा गया दोनों तरफ, हम लोग को रस्सी के उस तरफ किया गया।
हम्म।
फिर बोला आप लोग दीजिएगा आवेदन। लेकिन जैसे मुख्यमंत्री जी आए, इतना उनका सिक्योरिटी और इतना गार्ड आ गया कि मेरा हाथ क्या, मेरा आवाज़ भी वहाँ पर नहीं पहुँच पा रहा था। फिर भी जितना दम था शरीर में लगाए और अपना हाथ जो है आवेदन आवेदन इसी हाथ में लिए हुए थे, आगे किए और जितना दम था उतने ज़ोर से चिल्ला के कहे कि सर हम लोग का सातवें चरण का बहाली दे दीजिए, हम लोग चार साल से परेशान हैं। किसी तरह उनके हाथ में आवेदन पहुंचाए। मुख्यमंत्री जी ने देखा उसको, पढ़ा भी, और हर समाधान यात्रा में हाँ जहाँ मतलब हर एक ज़िला में वो वैसे ही करते हैं, ऐसे ऐसे करके हाथ हिला दिए, ठीक है ठीक है, और सिर हिला दिए।
और हाथ हिला दिया ऐसे ऐसे। हम्म। हम्म।
करना तो उनको कुछ है नहीं। समाधान यात्रा का मतलब क्या, समस्या आया तो उसका समाधान करना। अड़तीसों जिले में वो घूम रहे हैं, हमारे साथी अड़तीसों जिले में हैं, हर एक जगह वो जा रहे हैं तो उनको वही आवेदन दिया जा रहा है, लेकिन कहीं समाधान नहीं हो रहा है उस चीज़ का।
अच्छा, क्या लगता है कि समाधान यात्रा में आप लोगों का समाधान होगा?
बिल्कुल नहीं हो रहा है, हुआ ही नहीं और ना हो पाएगा, क्योंकि इंटेंशन ही नहीं है ना गवर्नमेंट का करने का।
हम्म।
गवर्नमेंट तो सिर्फ ये चाहती है कि शिक्षक की बहाली को राजनीतिक मुद्दा कैसे बनाए, चुनावी मुद्दा कैसे बनाए। उनको इस बात से कोई फ़र्क नहीं पड़ता है कि किसी के घर का आर्थिक स्थिति क्या है, किसी का मानसिक स्थिति क्या है जो चार साल से आंदोलन कर रहा है, उसका भविष्य कहाँ चला गया है।
अच्छा, पूरे चार साल से आप लोग आंदोलन कर रहे हैं, पूरे चार साल में कितना बार अब तक धरना प्रदर्शन कर चुके हैं?
मुझे भी याद नहीं है सर, मैं कितना बार धरना प्रदर्शन कर चुका हूँ। एक गिनती होता है, एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार, पाँच बार,
लेकिन कोई प्रभाव नहीं पड़ रहा है।
इतना बार किया है ना सर कि अब हम लोग गिनती भूल गए हैं। कोई प्रभाव नहीं पड़ रहा है गवर्नमेंट पे, कोई प्रभाव नहीं। और हमको तो लगता है ना सर कि आंदोलन सिर्फ पटना में नहीं करते हम लोग। अगर पटना में आंदोलन करना होता है ना तो अभी एक बार पहले हम लोग को घर में आंदोलन करना पड़ता है, क्योंकि घर वाले को लगता है कि ये लोग तो पागल हो गया है, बेवकूफ़ है। आंदोलन का मतलब क्या है, एक बार हुआ गवर्नमेंट सुन गई, दो बार हुआ गवर्नमेंट सुन गई,
चार सुनिए, चार साल हो गया एग्जाम को निकाले हुए और अब तक आपको मतलब कि जगह नहीं मिल पाया है।
कोई जगह नहीं मिल पाया।
घर में चार साल से क्या कह रहे हैं आप? हम धरना प्रदर्शन कर रहे हैं, कर रहे हैं, कब तक करिएगा?
घर वाले यही कहते हैं कब तक करोगे तुम लोग, अब आंदोलन करना छोड़ दो, अब कोई भरोसा मत रखो, कुछ और कर लो।
हम्म।
लेकिन हम लोग पढ़े लिखे हैं, क्या करें।
हम्म।
मोदी जी जो कहे थे कि पकौड़ा बेचना, पकौड़ा तलना रोजगार है, वही करें।
हम्म।
चाय बेचना रोजगार है वही करें कि तेजस्वी यादव की तरह मेरे पिताजी लालू यादव है जो हमको, हम नौवा फेल भी रहेंगे तो हमको मुख्यमंत्री बना देंगे। ऐसा तो है नहीं हम लोग के साथ। हम लोग तो पढ़े लिखे हैं, क्वालिफाई किए हैं, मजबूरी है, या तो मर जाओ या तो फिर लड़ जाओ, लेकिन चाय तो नहीं बेचेंगे साहब। आजकल बड़ा ट्रेंड चल गया है लाइमलाइट में आने के लिए, फेमस होने के लिए कि चाय बेचो। अरे यार, एक बीटेक किया हुआ, एक एमबीए किया हुआ लड़का, एक सीटेट क्वालिफाई किया हुआ लड़का अगर चाय बेचेगा तो जो कुछ नहीं है वो क्या करेगा? विधानसभा के अंदर जाएगा, नेता बनेगा, वो विधायक बनेगा, और फिर इसी तरीके से पढ़े लिखे लड़कों को जो है सड़क पर बैठाएगा।
देख लीजिए ना, बिना पढ़े लिखे लोग बड़े बड़े कुर्सी पे बैठे हुए हैं, है ही।
साफ उदाहरण है तेजस्वी यादव का क्या मेरिट है, उनका क्या मेरिट है?
हम्म।
यही ना कि वो लालू यादव का बेटा है, यही मेरिट है उनका।
यही मेरिट हो गया।
और वो उप मुख्यमंत्री है, हेड ऑफ द स्टेट.
कई सारे I S I P S को दौड़ाते हैं फोन पर।
तब मतलब यूपीएससी क्वालिफाई करके आया हुआ है, मतलब उस जिले में, उस गांव में वो इकलौता होनहार लड़का होगा जो आईएएस बना है, जो आईपीएस बना है।
हम्म। हम्म।
उसको क्या रे ये करो वो करो, लड़का लोग के ऊपर लाठी चला दो। हम सर सामने से देखें, जब डाक बंगला में हम लोग को पीटा जा रहा था ना, तो मजिस्ट्रेट और आईएएस रैंक के जो अधिकारी होते थे, आईपीएस रैंक के अधिकारी, वो कहते थे बाबू हम लोग का हाथ कांपता है, लेकिन क्या करें, नौकरी है, बल प्रयोग करना पड़ेगा, हम लोग भी नहीं चाहते हैं। उनके आंख में देखते थे कि वो कितने मजबूर हैं, लेकिन सरकार कोई शर्म नहीं है। नीतीश कुमार को देखे ना यहाँ भागलपुर में, आंख में रत्ती भर का शर्म उनको है ही नहीं।
हर बात में हंस देते हैं वो।
हंस देंगे हैं, और ज़्यादा कुछ पूछिएगा हमको तो पते नहीं है, अधिकारी लोग हमको कुछ बतेबे नहीं करता है। लाठीचार्ज हुआ था, मीडिया वाला पूछा लाठीचार्ज हुआ मालूम है, कब हुआ, कहाँ हुआ? नहीं हम,
काहे के लिए मुख्यमंत्री बन गए जब उनको कुछ पते नहीं है तो?
अरे नहीं नहीं कुछ मालूम है तो जाइए आश्रम वगैरह में संन्यास वगैरह लीजिए। शर्म नहीं आता एकदम ऐसे लोगों को कि मतलब राजनीति के अंतिम दौर में है और बुढ़ापे के भी अंतिम दौर में है, और क्या विदाई इस उम्र में इस तरीके से लिया जाता है?
हम्म।
हम ये नहीं कह रहे हैं कि आपने बिहार में काम नहीं किया, शुरुआती पाँच साल आपने बहुत अच्छा काम किया,
अच्छा एक बात बताइए, आप चार साल पहले एग्जाम निकाले हुए हैं, ठीक है, अब तक आपको कोई जगह नहीं मिला, और इस बार फिर लगभग साढ़े चार लाख स्टूडेंट फॉर्म भरा था, उनका भी मतलब अ, की आंसर की अब अब तक आउट हो चुका है, और कम से कम एक लाख लोग ऐसे होंगे जो इस बार फिर से एग्जाम क्वालिफाई करेंगे।
हम्म, कोई जगह नहीं मिला है। हम्म हम्म हम्म
टोटल सीट अस्सी हज़ार है, प्राइमरी में अस्सी हज़ार है, तो कैसे फिर फिर चयन तो चयन का प्रक्रिया बहुत ज़्यादा टाइट हो जाएगा, कट अप आगे चला जाएगा, उसमें फिर आप लोग क्या करेंगे, आप लोग ये बताइए।
प्राइमरी में अस्सी हज़ार है। हम्म हम्म हाँ देखिए, सरकार की यही प्लानिंग होती है।
हम्म।
अस्सी हज़ार सीट पर पहले प्राइमरी का वैकेंसी था, ठीक है, तो उसका वोटर कितना था?
हम्म।
अस्सी हज़ार ना। अभी जब एक लाख बच्चे फिर पास करके आएंगे और पहले के अस्सी हज़ार हैं तो एक लाख अस्सी हज़ार, सीट कितना है?
एक लाख अस्सी हज़ार।
अस्सी हज़ार। तो अब नौकरी तो चाहिए, आवेदन तो एक लाख अस्सी हज़ार बच्चा करेगा, नौकरी भले अस्सी हज़ार बच्चे को मिले, एक लाख बच्चे जो छूट जाएंगे, लेकिन वो एक लाख बच्चे फिलहाल तो 2024 के लोकसभा के लिए उसका वोट बैंक बन जाएगा।
उसके पूरे कुनबे में ये मैसेज तो जाएगा कि एक लाख अस्सी हज़ार पास आउट बच्चों के लिए बहाली लाया गया। ये होता है सरकार का वोट बैंक का स्ट्रेटजी। लेकिन सरकार को लगता है ये बहुत बड़े तीस मार खाने, इन्हीं को ये सब बात समझ में आता है। हम लोग तो अनपढ़ जाहिल हैं, कुछ समझ में नहीं आता है।
अब तो अगर कटअप से अगर अगर आप लोग बाहर हो गए तो तो फिर क्या कीजिएगा?
सरकार को एक लाइन में कहना चाहूँगा, एक अभ्यर्थी के रूप में, क्योंकि एक अभ्यर्थी और युवा जो है ना, डेमोक्रेसी का बहुत स्ट्रांग पिलर होता है। इनके बिना जो है ना सरकार चलती ही नहीं है, सरकार में कोई रहते नहीं है। उसके लिए कहना चाहूँगा, मैं फ़र्ज़ नहीं हूँ महफिल की, मैं फ़र्द नहीं हूँ महफिल की, मैं एक मुकम्मल महफिल हूँ।
हम्म।
मैं फ़र्द नहीं हूँ महफिल की, मैं एक मुकम्मल महफिल हूँ। गर मुझको निकाला महफिल से, गर मुझको निकाला महफिल से, तो फिर महफिल महफिल ना रहेगी। मतलब इन युवाओं को अगर आप ठगेंगे बार बार तो आप भी सत्ता में नहीं रहेंगे, आपका भी कुर्सी गायब हो जाएगा।
आपका भी कुर्सी गायब हो जाएगा।
नीतीश कुमार जी को कितना अहंकार था, चालीस सीट पे पहुंच गया।
सपना तो प्रधानमंत्री का देख रहे हो।
अरे चपरासी नहीं बन पाएंगे, प्रधानमंत्री तो बहुत बड़ा दूर है। हाँ, ये ऑफिस है मेरे भैया का, यहाँ अगर नीतीश कुमार अपने सबसे बुरे दौर में आएंगे ना इस ऑफिस में कि एकदम कुछ नहीं है मेरे पास, हमको पानी पिलाने में रख लीजिए, तो हम पानी पानी पिलाने में नहीं रखेंगे, ना झाड़ू पोछा में रखेंगे।
हम्म।
कोई मेरिट नहीं उस आदमी के अंदर,
कोई लायक के नहीं है ना, गलती से मतलब सीट पे बैठ गए वो।
किसी लायक के नहीं है। उनको देखिए, विधानसभा का चुनाव का कैंडिडेट है, है नहीं, जुगाड़ भरोसे
देखिए ना, नया नया नामकरण हो रहा है, पलटू राम बन गए हैं। अब अब देखिए ये जो यात्रा निकाले हो, इन, इनके इसके ऊपर भी नाम मिलेगा, पक्का नाम मिलेगा उनको।
<laughs> समाधान यात्रा नहीं है, इस समस्या के खुद ही जिम्मेदार वो है और वही समाधान करेंगे।
हम्म।
बताइए,
सबसे बड़ा बात यह है कि इस, इस समाधान यात्रा आखिर निकालना क्यों पड़ा उनको? समाधान आप वो पहले से नहीं किए हैं तभी तो निकाल रहे हैं। पहले से अगर समाधान होता तो समाधान यात्रा का जरूरत ही नहीं था।
सत्ता में आप हैं, काम आप कर रहे हैं और आप ही कह रहे हैं कि हमको समाधान यात्रा निकालना पड़ रहा है, मतलब आप काम नहीं किए हैं, आपका फेल गवर्नेंस रहा है।
हम्म।
इनको लगता है क्या कि ये सब बात जो है ना नौजवान यहाँ का बिहार का लोग नहीं समझ रहा है। अरे भाई, बच्चा बच्चा आपका चरित्र जान रहा है कि आप किस तरीके के आदमी हैं। जब हम लोग टीवी डिबेट में बैठे रहते हैं तो मुख्यमंत्री जी अपने प्रवक्ता को फ़ोन करते हैं, हम बैठ के देखते रहते हैं क्या बोल रहा है अभ्यर्थी लोग, और न्यूज़ एटीन चैनल तो खूब बढ़िया से देखते हैं, जी न्यूज़ सब बैठ के, उनका काम ही यही है, ऑफिस में बैठेंगे और टीवी देखेंगे क्या डिबेट चल रहा है, उसका तुरंत प्रवक्ता को फ़ोन करेंगे, हेलो ये जो अभ्यर्थी बैठा हुआ है, प्रवक्ता फिर स्पीकर ऑफ कर देता है, गलती से हो गया था उससे ऑन।
हम्म।
आप समझिए कि मुख्यमंत्री क्या कह रहे होंगे।
क्या कह रहे हैं ये प्रवक्ता, ये तो अभ्यर्थी जो बैठा हुआ है, ये थोड़ी बोलते होंगे बहुत लायक है, लाओ यहाँ सीएम आवास, इसको फूल माला पहनाएंगे, सीटेट पास करके यहाँ बैठा है।
हम्म। हम्म हम्म।
सोचिए, मुख्यमंत्री का मतलब क्या है कि एक डिबेट में एक अभ्यर्थी को बर्दाश्त नहीं कर पा रहे हैं और ये अपने सामने में विरोध बर्दाश्त करेंगे समाधान यात्रा में, आपको लगता है?
जैसे हम लोग अभी अभी इस video में इतना ज़्यादा विरोध कर रहे हैं इनका, ठीक है, चाहे वो कितना काम करे ना करे वो अलग उनका अपना है, इतना विरोध किए हम, जो उनके समर्थक होंगे अभी कमेंट में गाली गलौज करेंगे, लेकिन सच्चाई यही है कि वो एक एक बार एग्जाम दें, चार साल जो है धरना प्रदर्शन करें, तब समझ में आएगा उनको कि हम लोग क्यों इनका विरोध कर रहे हैं।
हम्म। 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 हम्म।
ये सच्चाई है।
ये सब जो इसका होता है ना समर्थक सब, ये सब दो टका का होता है, ठीक है।
हम्म।
थोड़ा टाइम हम भी सामाजिक जीवन में रहे हैं और कुछ राजनीतिक लोगों के पास भी उठना बैठना हुआ है, ठीक है। तो इतना अनुभव हमको है कि हमको मालूम है ये जो प्रवक्ता होता है, ठीक है, ये जो कार्यकर्ता होता है, ठीक है, इसका औकात नीतीश कुमार और तेजस्वी के सामने कुत्ता बराबर भी नहीं है। बैठ लेगा जाके कहीं पर। वो कहावत सुने है ना, बस चाटुकारिता करना इन लोग के लिए।
बस चाटुकारिता करना और कुछ नहीं।
एक एक देखे थे अभी बहुत वायरल हुआ था, आइए ना हमरे बिहार में ठोक देंगे कट्टा कपाड़ में, इस तरीके का कुछ।
हम्म हम्म।
ये तो खैर गलत बात है, बिहार के लिए ये बिल्कुल ही ऐसा नहीं बोलना चाहिए और शोभनीय है, लेकिन ऐसे प्रवक्ता और ऐसे लोगों के लिए तो मेरे मुंह से यही निकलता है कि आओ ना मेरे पास, मार देंगे चप्पल जो है मुंह में।
हम्म हम्म।
ऐसा प्रवक्ता सबको बोलेंगे, आओ यहाँ अभ्यर्थी लोग के पास, तुरंत मार देंगे मुंह मुंह में चप्पल।
हम्म। हम्म। नीतीश बाबू को नहीं मारिएगा,
नहीं, वो मुख्यमंत्री हैं, इतना तो हम लोगों को तहजीब और तमीज़ है ना, इतने तो हम लोग डिसिप्लिन्ड हैं।
लेकिन उनको तहजीब और तमीज नहीं है, जाते हैं तो एप्लीकेशन पहले ही दूर करवा लेते हैं वो।
हाँ, वो सीएम हैं, हम लोग एक डिसिप्लिन्ड सोसाइटी से आने वाले लोग हैं, समाज को दिशा और दशा देने वाले लोग हैं, तो हम लोग सीएम साहब के लिए तो कभी भी अशोभनीय किसी भी भाषा और शब्द का प्रयोग नहीं करेंगे, भले वो हम लोगों के ऊपर कितना भी ज़्यादती कर लें।
हम्म।
दुनिया तो देख रही है ना। हम लोग सिर्फ आपका विरोध कर सकते हैं नीतियों पर, आपसे कहाँ हम लोग का कोई पर्सनल इशू थोड़ी है कि आप मेरा ज़मीन लिख लिए हैं, लिखवा लिए हैं हमसे, ऐसा कुछ नहीं है। तो हम लोग आपकी नीतियों का विरोध करेंगे।
बस एक्चुअल में जो मिलना चाहिए हमको वो नहीं मिल रहा है, जो कि मिल जाना चाहिए।
हाँ, कुछ भी नहीं मिल रहा है। सरकारी स्कूल का देख लीजिए हाल, बिल्डिंग है फिर भी हम लोग उस सरकारी स्कूल से पढ़े,
बिल्डिंग है तो प्लास्टर नहीं है, अगर प्लास्टर है तो पेंट नहीं है उसके ऊपर।
चापाकल नहीं है, शौचालय नहीं है, फिर भी उस कंडीशन में हम लोग सरकारी स्कूल से पढ़ के निकले हैं। यहाँ भागलपुर समाधान यात्रा में कौन आए थे? आईएएस अधिकारी आए थे। किसी आईएएस अधिकारी का बच्चा कोई सरकारी स्कूल में पढ़ रहा है? नहीं। उनके साथ मंत्री थे अशोक चौधरी जी, वो बता सकते हैं कि उनका बेटा बेटी किसी सरकारी स्कूल में पढ़ा है?
वो तो बिहार में भी नहीं पड़ा होगा, बिहार से बाहर गया होगा।
और वो तो, वो तो देखिए कि एजुकेशन तो नहीं लिया है गवर्नमेंट स्कूल से, ठीक है। साथ में अशोक चौधरी जी अपनी बेटी का शादी इंटर कास्ट किए हैं, लेकिन आप देखिए कि यही पार्टी लोग जाति जनगणना करा रही है, आम जनता को जाति में बांटेगी और अपना जो है जातिवादी मानसिकता से ऊपर उठकर इंटरकास्ट शादी ब्याह कर रहे हैं। यानी कि हमको मालूम है सही गलत क्या है, लेकिन जनता के बीच क्या जाएगा, भेदभाव।
हम्म।
तो ये लोग इस माइंडसेट के लोग हैं। अपना घर एकदम अप टू डेट चाहिए, दूसरे का घर देखना नहीं है, वहाँ सिर्फ फूट डालो और राज करो। तो यही चल रहा है बिहार में।
बाकी इस video को देखने के बाद आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि समाधान यात्रा में अगर आप पर्ची दिए तो पर्ची में कितना समाधान हुआ और टोटल अड़तीस जिला में जो ये मुख्यमंत्री विजिट कर रहे हैं कहाँ कहाँ समाधान हुआ और किन किन चीज़ों पे समाधान किए, वो आप कमेंट करके बताइएगा। अगर आप सीटेट बीटेक बीटेट संघ के अगर आप स्टूडेंट अभ्यर्थी हैं तो वो भी आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि क्या अब तक कितना समाधान आपको मिला। बाकी इस video को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।